आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारे पास क्वेश्चन है L L dash is the latus rectum of an ellipse and triangle S one L L dash is an equilateral triangle then E is equals to. तो हमारे पास क्वेश्चन में एक एलिप्स गिवन है, तो इस एलिप्स के हम इक्वेशन मान लेते हैं x square by a square plus y square by b square is equals to one. ये स्टैंडर्ड फॉर्म में हमारे पास एलिप्स की इक्वेशन आती है, इसलिए हमने ये इक्वेशन कंसिडर कर ली। अब सबसे पहले हम ये एलिप्स ड्रॉ करते हैं, तो ये तो है वाई एक्सिस, ये है एक्स एक्सिस और ये एलिप्स हमारे पास कुछ इस तरीके का आएगा, ठीक है। इस केस में हमने माना है कि ए जो है वो ग्रेटर देन बी है, इसलिए हमारे पास एक हॉरिजॉन्टल एलिप्स आया। तो अब अगर हम देखें तो दोनों जो फोकाई आएंगे, ये फोकाई होगा एस वन और ये फोकाई होगा एस टू, ठीक है। अब एस टू फोकाई के करस्पॉन्डिंग अगर हम latus rectum ड्रॉ करते हैं तो latus rectum क्या होता है, यानी कि फोकाई जो है उसके परपेंडिकुलर एक लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं जो कि एलिप्स को दो पॉइंट्स पे मीट कर रहे हैं। तो ये पॉइंट आएगा एल और ये आएगा एल डैश, ठीक है। ये हमारे पास L L dash latus rectum आ गया। अब latus rectum के कोऑर्डिनेट्स क्या आते हैं, सबसे पहले हम एस वन और एस टू के कोऑर्डिनेट्स देखते हैं। तो एस वन के कोऑर्डिनेट्स आएंगे minus a e comma zero और एस टू के कोऑर्डिनेट्स आएंगे ए ई कॉमा जीरो। तो ये एस वन और एस टू दोनों फोकाई है हमारे पास। ई जो है वो एसेंट्रिसिटी है एलिप्स की और ए हमारे पास ये वाला पॉइंट है, तो minus a e comma zero ये एस वन फोकाई है और एस टू फोकाई जो है वो है ए ई कॉमा जीरो, ठीक है। अब एल एल डैश के कोऑर्डिनेट्स देखते हैं, तो एल का कोऑर्डिनेट आएगा, उसमें ए ई तो सेम रहने वाला है, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट एस टू और एल का सेम रहने वाला है, और यहाँ पे ये आ जाएगा बी स्क्वायर अपॉन ए, इसका जो वाई कोऑर्डिनेट है वो बी स्क्वायर अपॉन ए आएगा। वैसे ही एल डैश के लिए भी एक्स कोऑर्डिनेट तो सेम रहेगा और इसका वाई कोऑर्डिनेट इसका नेगेटिव हो जाएगा, यानी minus b square upon a, ये आ गया, ठीक है। अब हमें कहा गया है कि एस वन एल और एल डैश ये जो ट्राइंगल बन रहा है हमारे पास, ये एक equilateral triangle है, ये हमारे पास एक equilateral triangle बन रहा है। तो equilateral triangle के लिए हम क्या बोलते हैं कि तीनों जो साइड्स है उसकी लेंथ इक्वल आएगी। तो सबसे पहले तो हम ये ट्राइंगल ज्वाइन कर लेते हैं, तो ये हमने S one L L dash ये ट्राइंगल ज्वाइन कर लिया। तो अगर ये equilateral triangle है तो हम बोल सकते हैं कि एस वन एल जो है वो एल एल डैश के इक्वल आना चाहिए और वो एस वन एल डैश के इक्वल भी आना चाहिए, ठीक है। ये कंडीशन आनी चाहिए हमारे पास। तो एस वन पॉइंट तो है हमारे पास minus a e comma zero और एल पॉइंट है हमारे पास, एल पॉइंट क्या है वो है a e comma b square upon a, ठीक है, ये आ गया। तो यहाँ से अगर हम एस वन एल के बीच का डिस्टेंस देखें तो वो कितना आएगा, तो यहाँ पे है ए ई और यहाँ पे है माइनस ए ई, तो ये बन गया a e minus of minus a e इस पूरे का स्क्वायर, ये तो एक्स कोऑर्डिनेट के लिए आया, और वाई के लिए यहाँ पे है बी स्क्वायर अपॉन ए और यहाँ पे है जीरो, तो माइनस जीरो का होल स्क्वायर। तो ये एस वन एल डिस्टेंस आ गया हमारे पास, ठीक है। वैसे ही एल एल डैश डिस्टेंस देखें तो एल और एल डैश पॉइंट्स जो है हमारे पास यहाँ पे, इन दोनों में एक्स कोऑर्डिनेट तो सेम है लेकिन वाई कोऑर्डिनेट डिफरेंट है, तो इनका डिस्टेंस सिर्फ वाई एक्सिस के अलोंग होगा, यानी वाई एक्सिस के पैरेलल ये वाला। तो ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा, ये आएगा B square upon A minus of minus B square upon A, तो ये total two B square upon A बन जाएगा। ठीक है, तो एल एल डैश के बीच का डिस्टेंस आ गया two B square upon A. ये हमारे पास latus rectum की लेंथ आ गई, तो एल एल डैश डिस्टेंस ही आ गया। अब एल एल डैश और एस वन एल ये दोनों सेम होने चाहिए क्योंकि ये दोनों ट्राइंगल के साइड्स हैं। तो अगर दोनों का स्क्वायर कर दें हम तो यहाँ पे तो आएगा A E minus of minus A, तो ये टोटल टू ए ई बन गया। ठीक है, तो एस वन एल को पहले हम रिड्यूस कर लेते हैं एक बार, तो अंदर ये टू ए ई बन गया और इसका स्क्वायर है तो ये फोर ए स्क्वायर ई स्क्वायर बन गया, और यहाँ पे बी स्क्वायर अपॉन ए का स्क्वायर है तो ये बन जाएगा प्लस में B power four divide by A square. ठीक है, तो ये आ गया। अब अगर हम एल एल डैश का स्क्वायर करें तो ये आएगा four B power four divide by A square, और एस वन एल का स्क्वायर करें तो ये स्क्वायर रूट साइन हट जाएगी, ये आ जाएगा four A square E square plus B power four divide by A square. ठीक है, ये आ गया। तो अब ये दोनों साइड सेम है तो ये इक्वल आने चाहिए। तो अगर हम दोनों को इक्वेट कर दें तो हमारे पास आएगा four A square E square plus B power four divide by A square is equals to four times B power four divide by A square. ये आ गया। अब B power four divide by A square वाली टर्म को अगर हम राइट हैंड साइड ले जाए तो ये माइनस में आएगी, तो ये बन जाएगा four A square E square is equals to four times B power four divide by A square minus B power four divide by A square. तो ये तो बन जाएगा three times B power four divide by A square और ये बन गया four times A square E square. ठीक है, ये आ चुका है। तो ए स्क्वायर को यहाँ पे डिवाइड में ले जाते हैं तो क्या आएगा हमारे पास four E square is equals to three times B power four divide by A power four, ये बन गया हमारे पास। ठीक है, अब हमें पता है कि, अ, एलिप्स की जो एसेंट्रिसिटी होती है उसका फॉर्मूला होता है E is equals to square root one minus B square upon A square. यह एलिप्स की एसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से अगर हम दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास आएगा E square is equals to one minus B square upon A square, ये आ जाएगा। और अगर B square upon A square को हम यहाँ पे राइट हैंड साइड ले जाए, लेफ्ट हैंड साइड ले जाए और ई स्क्वायर को राइट हैंड साइड ले जाए तो हमारे पास आएगा B square upon A square is equals to one minus E square, ये आ गया। अब दोनों तरफ अगर हम स्क्वायर कर देते हैं तो दोनों तरफ स्क्वायर करने पर क्या आएगा, यहाँ पे तो बन जाएगा B power four divide by A power four और राइट हैंड साइड में आएगा वन माइनस ई स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये वन माइनस ई स्क्वायर का होल स्क्वायर आ गया। इस तरीके से आ गया हमारे पास। ठीक है, तो अब वन माइनस ई स्क्वायर का होल स्क्वायर जो है ये B power four divide by A power four के इक्वल है और यहाँ पे B power four divide by A power four है। तो हम क्या करेंगे, हम B power four divide by A power four को वन माइनस ई स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख देंगे। तो हमारे पास यहाँ से आ जाएगा आप four times E square is equals to three times one minus E square का होल स्क्वायर। तो इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में तो यही है फोर ई स्क्वायर और राइट हैंड साइड में होगा three times one minus two times E square plus E power four, इस तरीके से आ गया। तो थ्री को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बनेगा three minus three six E square plus three times E power four, और इसको अगर हम राइट हैंड साइड ले जाए यानी माइनस में आएगा तो ये माइनस फोर ई स्क्वायर बन गया और ये पूरा जीरो के इक्वल आ गया। ठीक है, तो ये क्या बन गया, ये बन गया three times E power four minus ten times E square plus three is equals to zero, इस फॉर्म में आ गया ये।
ठीक है, तो अब इसको अगर हम फैक्टराइज करें तो इसको लिख देते हैं हम minus nine minus e square, यानी माइनस नाइन ई स्क्वायर और माइनस ई स्क्वायर, तो ये बन गया three times e power four minus nine e square minus e square plus three is equals to zero, ये आ गया। तो इसके आगे अब हम इन दोनों में से थ्री ई स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पे आएगा थ्री ई स्क्वायर कॉमन लिया और अंदर बन जाएगा ई स्क्वायर माइनस थ्री, और फिर यहाँ से माइनस वन कॉमन लेते हैं इन दोनों टर्म्स में से, तो माइनस वन कॉमन लिया, अंदर बन गया e square minus three is equals to zero, ये आ गया। तो ई स्क्वायर माइनस थ्री अब दोनों में कॉमन है, तो थ्री ई स्क्वायर माइनस वन एक फैक्टर होगा और ई स्क्वायर माइनस थ्री एक फैक्टर होगा। ठीक है, तो हमारे पास ई स्क्वायर की पॉसिबल वैल्यूज क्या आ गई, एक तो आई है वन अपॉन थ्री और एक आई है e square is equals to three, ये आ गया। ठीक है, तो अगर हम ई की पॉसिबल वैल्यूज देखें तो ई हो सकता है या तो वन अपॉन रूट थ्री या फिर रूट थ्री के इक्वल, क्योंकि माइनस एसेंट्रिसिटी तो होती नहीं है, पॉजिटिव ही होती है, इसलिए हमने प्लस साइन लिया। अब एसेंट्रिसिटी जो आती है एलिप्स की वो हमेशा लेस देन वन होती है, तो रूट थ्री वैल्यू जो है ये तो ग्रेटर देन वन है, तो इसको हम ले नहीं सकते, तो हमारे पास सिर्फ एक ही एसेंट्रिसिटी आई है जो है वन अपॉन रूट थ्री। तो एसेंट्रिसिटी क्या आ गई हमारे पास, eccentricity one upon root three के इक्वल आ गई और ये हमारा आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।